चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor के वापसी को लेकर एक तरफ जहां राजद, जदयू और भाजपा सभी दलों ने अपने कान खड़े कर लिए हैं और खासकर Prashant Kishor किस मुद्दे पर क्या बोलते हैं, जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार हैं। लेकिन वहीं नीतीश कुमार को लेकर भी जब सवाल पूछा गया तो नीतीश कुमार ने सब कुछ साफ कर दिया कि आप लोग तो जानते ही हैं सत्य क्या है, किस बात पर हम सरकार में हैं और किन वजहों से लोग बार-बार चुन रहे हैं। अब उसके बाद Prashant Kishor ने एक बार फिर से नीतीश कुमार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि नीतीश जी ने ठीक कहा, महत्व सत्य का है और सत्य यह है कि 30 साल में लालू नीतीश राज के बाद भी Bihar आज देश का सबसे गरीब पिछड़ा राज्य है। Bihar को बदलने के लिए एक नई सोच और प्रयास की जरूरत है और यह सिर्फ वहां के लोगों के सामूहिक प्रयास से ही संभव है। यानी Prashant Kishor ने जब ये ट्वीट किया, Prashant Kishor ने जब ये Facebook पोस्ट किया तो एक चीज़ साफ हो गई कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और Prashant Kishor के बीच जो रिश्ते थे, जिसका जिक्र मुख्यमंत्री ने और खुद Prashant Kishor ने किया है कि उनका जो पारिवारिक रिश्ता है पिता पुत्र वाला, वो रिश्ता रहेगा। लेकिन अगर Bihar की राजनीति की बात करें तो लगातार उनका विरोध किया जाएगा। अब ऐसी स्थिति में Prashant Kishor के विरोध के बाद नीतीश कुमार ने खासा कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन 30 सालों की कुंडली को लेकर, 30 सालों की पोल को लेकर Prashant Kishor काफी चर्चा में है। लालू नीतीश दोनों का उन्होंने पोल खोला है और कहा है कि आने वाले दिनों में Bihar में नए तरीके से राजनीति की शुरुआत की जाएगी। जन सुराज की उन्होंने शुरुआत की है। जन सुराज के माध्यम से तमाम चीज़ों को रखी जाएंगी। अब बड़ा सवाल यही है कि Prashant Kishor को लेकर जिस तरीके से आने वाले दिनों में नई रणनीतियां बन रही है अन्य अन्य पार्टियों के द्वारा, उनके द्वारा ये चीज़ साफ-साफ कही जा चुकी है कि Bihar में अब बदलाव होकर रहेगा। इंतजार करना होगा Prashant Kishor के अगले बयान का, इसलिए कि अब बयानों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा और इसी तरीके से हमारी कमेंट्री भी जारी रहेगी, क्योंकि Prashant Kishor लगातार नीतीश कुमार और Lalu Yadav के पोल को खोलेंगे और कुंडली को बार-बार खोलते रहेंगे। ऐसे में नए तरीके से राजनीति करने आए हैं, राजद ने भी स्वागत किया है। इंतजार करना होगा उनका गठबंधन किस तरफ जाता है और किस तरफ उनका रुख रहता है। इसलिए कि लगातार राजद की तरफ से भी हमला किया गया, उसके बाद राजद Prashant Kishor को लेकर सॉफ्ट हुई और कहना है कि तेजस्वी का समर्थन कर देना चाहिए, युवा नेता हैं, युवाओं की बात करनी चाहिए।
और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।